हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हो? मैं Preeti dhote dhote चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ पत्ता गोभी के कोफ्ते। उसके लिए मैंने प्याज, लहसुन, अदरक लिया हुआ है और प्याज मैंने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई में तेल डाला हुआ है, उसमें अब मैं प्याज डाल दूंगी और उसमें काली मिर्च और काली इलायची, बड़ी इलायची और पूरे गरम मसाले ऐड कर दूंगी, खड़े वाले, काली मिर्ची हो गया। अब उसको मैं भून लूँगी और अदरक लहसुन को मैं कच्चा ही पीस लूँगी। इधर मैं एक कढ़ाई लेती हूँ, उसमें पानी रखती हूँ, उसमें पत्ता गोभी काट के डाल देती हूँ और उसको उबालने रख देती हूँ। उसमें एक टमाटर भी उबाल लिया मैंने। अब ये सब्जी उबल गई है, मैं उसको निकाल के रख रही हूँ। जब तक इधर प्याज, लहसुन, अदरक हो चुका है, उसको मैं पीस लेती हूँ। अब मैं पत्ता गोभी को भी पीस लेती हूँ जो उबाली हुई रखी हुई थी। अब टमाटर को भी पीस लेती हूँ, टमाटर का भी पेस्ट बना लेती हूँ। अब पत्ता गोभी के पकोड़े बनाने के लिए मैंने पत्ता गो, गोभी को पीस के रखा हुआ है। उसमें मैंने प्याज काट के डाले हुए हैं, जीरा डाला हुआ है, नमक, अजवाइन, लाल मिर्ची, नमक, हल्दी भी ऐड कर दूंगी। अब इसमें बेसन बेसन ऐड करके इसको मिला लूंगी। अब एक कढ़ाई रखूंगी, गैस का ऑन करूंगी, उसमें तेल डालूंगी और तेल गरम होने पर इसके पकोड़े बना लूंगी। पकोड़े बनके तैयार है। अब सब्जी फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ लाल मिर्ची, नमक, तेल, एक कढ़ाई रखी है, कढ़ाई में तेल लिया हुआ है। उसमें जीरा और प्याज का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है।
एक कटोरी ली है, उसमें लाल मिर्ची, नमक पाउडर और गरम मसाला सब उसमें ऐड करके उसमें पानी मिक्स कर दिया है। मसाला पक चुका है, अब उसमें अपन जो मिक्स किया हुआ है वो पेस्ट डाल देती हूँ, लाल मिर्ची, नमक वाला। उसको थोड़ी देर होने देती हूँ, फिर टमाटर का पेस्ट डाल देती हूँ और उसको थोड़ी देर होने के बाद पकोड़े छोड़ देती हूँ। अब उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देती हूँ और उसको उबलने देती हूँ। फ्रेंड, सब्जी बनके तैयार है। आपको अगर मेरा चैनल पसंद आता है तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, फॉलो कीजिए और वॉच टाइम बढ़ाइए। Thank you.